तो हिंद तो जेपी को श्रद्धांजलि देने का अधिकार भारतीय जनता पार्टी को है और समाजवादी पार्टी को नहीं है। समाजवादी पार्टी अगर श्रद्धांजलि देना चाहती है तो वो नौटंकी हो जाएगी।
नमस्ते गरिमा जी, सभी को नमस्ते। देखिए, अखिलेश यादव यदि जयप्रकाश नारायण जी को श्रद्धांजलि देते हैं तो ये हमारे लिए भी खुशी की बात होगी, क्योंकि हम उन्हें, हम अखिलेश यादव को समाजवादी नहीं मानते हैं। जो आतिक अहमद के दोस्त बन गए, जो एक समय पर आजमगढ़ को इंडिया मुजाहिदीन का गढ़ बनाना चाहते थे, वो लोग समाजवादी नहीं हैं। यदि आज उन्हें रोका गया तो उसके पीछे कारण केवल प्रशासनिक हो सकते हैं, और जिसका ब्यौरा आपको केशव प्रसाद मौर्य जी ने भी दिया, और कोई कारण नहीं था उन्हें रोके जाने का। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, चूंकि ये एक बड़ा मुद्दा आपने उठाया है कि किस प्रकार से महापुरुषों को कुछ पार्टियां अपनाती हैं, कुछ नहीं अपनाती, तो मैं आपको बता दूं, इस इस मामले में सबसे अधिक समावेशी पार्टी केवल भारतीय जनता पार्टी है। हमने महात्मा गांधी का जो स्वप्न था स्वच्छ भारत का, वो हमने साकार किया, 100% सैनिटेशन कवर भारत को देकर। जो हे राम उनके शब्द थे, ये कांग्रेस पार्टी ने तो सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट डाला था ना कि भगवान राम है ही नहीं। हमने उस राम मंदिर का निर्माण किया जो आज से 100 साल से लिटिगेशन में फंसा हुआ था। तो सब, और वही नहीं, एक सबसे बड़ी बात, जो जनजातीय ट्राइबल वॉरियर्स थे हमारे, जो फ्रीडम मूवमेंट का एक बहुत बड़ा हिस्सा था, जिनको इतिहास के पन्नों में भी नहीं कवर किया गया था, जो सत्रह से लड़ाई चली आ रही थी तिलका मांझी के द्वारा, बिरसा मुंडा के द्वारा, उसके बाद उनको भी हमने स्वीकार किया, जिसको कांग्रेस की विभिन्न सरकारों ने स्वीकार नहीं किया था।
हम्म नहीं, स्वीकार तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं तो है ना आप,
तो हम तो सबसे अधिक समावेशी हैं। हम नहीं कहते हैं कि हमारे हमारे स्वतंत्रता सेनानी आपके स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आपने पटेल को भी इधर शामिल कर लिया, आपने बोस को भी इधर शामिल कर लिया, समावेशी तो हैं आप। आप जेपी को भी इधर शामिल करने की हुआ पोह में अब नजर आ रहे हैं। जेपी किसके हैं, इस पर आज सिर्फ फुटव्वल हुआ, संघर्ष हुआ, तो ये समावेश कैसा समावेश है?
नहीं नहीं, आज आज की घटना की बात अगर आप कर रहे हैं तो अखिलेश यादव को रोके जाने का कारण केवल प्रशासनिक था। ये लोकल प्रशासन जो डिसाइड करती है कि अगर इतने लोग जा सकते हैं, इस समय जा सकते हैं, तो अखिलेश यादव को ये ये जो गिमिक था, ये ड्रामा था, उसको वो करने की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि समाजवाद जो है आपकी हरकतों से साबित होता है। आतिक अहमद के दोस्त बनकर आपने जो है, आप उत्तर प्रदेश में जो पिछले 20 सालों तक, पिछले 20 सालों में
नहीं, लेकिन उस पर बयानबाजी करके अखिलेश यादव ने गिमिक किया, बैठे हैं सुनील साजन बताएंगे, लेकिन अखिलेश यादव गिमिक कर रहे हैं और केशव प्रसाद मौर्य क्या कर रहे हैं?
वो भी तो राजनीति कर रहे हैं, अधिकार ही नहीं है जेपी के।
क्या किया केशव जी ने? आप बताइए।
केशव प्रसाद मौर्य का बयान मैंने अभी पढ़ा, आपकी जानकारी के लिए मैं दोबारा पढ़ देती हूं कि अखिलेश यादव नौटंकी करने गए थे।
नहीं नहीं, देखिए, आप एक छोटे से बयान को तो वो जिस तरह से वो कूद रहे थे, हो सकता है वो जख्मी हो जाते, हो सकता है उनके सपोर्टर जख्मी हो जाते। क्या करने की आवश्यकता थी? जो पहले मुख्यमंत्री रह चुका है उसको ये नहीं पता है कि प्रशासनिक कुछ नियम होते हैं, उनका पालन करना चाहिए।
हम्म
अरे आप अपनी हरकतों में प्रायश्चित कीजिए, समाजवादी आप कहलाएंगे। आप 20 सालों में आप जो है मॉडर्न उत्तर प्रदेश में गुंडा राज के प्रणेता हुआ करते थे और आप अपने आप को समाजवादी कहते हैं। अगर क्राइम पिछले 20 सालों में जो हमने 6 सालों में खत्म किया है, उससे पहले जो क्राइम एग्जिस्ट करती थी उन, उसके प्रणेता तो यही समाजवादी पार्टी थे ना।
हम्म
और उसके बाद ये कहते हैं अपने आप को समाजवादी। क्या क्या कभी क्या कभी जयप्रकाश नारायण जी ने संपूर्ण क्रांति की जो बात की थी उसमें यह भी शामिल था क्या आतिक अहमद जैसे लोगों को politics में लाना, इंडियन मुजाहिदीन का समर्थन करना? तो मेरे ख्याल से इनको अपने गिरबान में झांक कर देखनी चाहिए, ये कोई विषय ही नहीं था।
और जिस, ठीक है, क्योंकि आप समावेशी हैं, आपने अंबेडकर का नाम नहीं लिया Tuhin Sinha, बी आर अंबेडकर का नाम मैं शामिल कर देती हूं, क्योंकि आपके भाषणों में, आपके नारों में सब जगह बी आर अंबेडकर शामिल होते हैं।
अगर उन्हें रोका गया, कभी एक तो कभी नहीं रोका गया था, और आज भी केवल हमने तो मतलब अगर मैं देखिए गरिमा जी, अगर मैं जनजातियों अगर मैं अगर हम जनजातीय योद्धाओं की सूची शामिल करें तो वो तो सौ डेढ़ सौ नाम हो जाएंगे।
हाँ,
तो हम तो इतने समावेशी हैं।
नहीं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन जेपी का नाम लेने का अधिकार, एक सेकंड तो है,
हम आजादी की लड़ाई जो है, कांग्रेस को लगता है कि कांग्रेस को लगता है, एक सेकेंड एक सेकेंड, कांग्रेस को लगता है, कांग्रेस को लगता है, एक सेकंड मैं अपनी बात खत्म कर दूं। कांग्रेस को लगता है कि हमारी आजादी की लड़ाई जो है 1885 से शुरू हुई, कांग्रेस के निर्माण के बाद हमें लगता है कि वो सत्रह से शुरू हुई, जिसमें कि हजारों ऐसे अनगिनत अनगिनत योद्धा हैं जिनका नाम कभी शामिल नहीं हुआ था। तो जब हम उनको समावेश कर सकते हैं तो फिर हम किसी को भी कर सकते हैं जो इस देश का महान नेता रहा है, जिससे हमें सीखने को मिला है और जिससे देश को लाभ हुआ है, हम उसको अपनाते हैं।
तो बी आर अंबेडकर, पंडित नेहरू, ये आपके लिए वो लोग नहीं हैं जिनसे देश देश को कुछ मिला। आप नेहरू के नाम पर जो भी नामकरण है वो सब बदल देंगे।
बी आर अंबेडकर
अंबेडकर ने प्रियम्बल लिखा संविधान का, संविधान सभा के अध्यक्ष रहे, इंडिया that is Bharat लिखा गया, आप वो बदल देंगे।
आपने शायद नहीं, आपने शायद मोदी जी की स्पीचेस नहीं सुनी है बी आर अंबेडकर जी के विषय पर। उन्होंने इतना सम्मान और इतना उनके अंदर आदर रहा है बी आर अंबेडकर जी के मूल्यों के प्रति कि आप पता नहीं क्यों ये सवाल पूछ रही हैं। जहां तक पंडित नेहरू का सवाल उठता है, उनके जन्मदिन पर या उनके पुण्यतिथि पर हमेशा हमेशा एक एक मिनट,
नहीं तो उन्हीं उन्हीं अंबेडकर ने तुहिन प्रियम्बल में जो लिखा गया वो बी आर अंबेडकर ने लिखा, लिखा इंडिया that is Bharat, बहस हुई, वोटिंग हुई, आप उसको बदलने पर आमादा हैं।
कौन बदल रहा है? यही तो गरिमा जी आप फैक्ट के आधार पर आप डिस्कशन नहीं कर रही हैं।
हम्म हम्म
अगर इंग्लिश में इंडिया दैट इज़ भारत लिखा गया है तो अगर आप हिंदी के संविधान को पढ़ें तो इंडिया अर्थात भारत लिखा गया है।
हम्म।
भारत और इंडिया में हम कोई अंतर ही नहीं मानते। कौन इसको बदल रहा है?
और आपके सांसद जो लोकसभा में सदन में खड़े होकर फैक्चुअली
आप तथ्यों के आधार पर डिस्कशन करिए ना आप तो मतलब जो व्हाट्सएप व्हाट्सएप पे चलते हैं उसके आधार पर।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं तुहिन, लेकिन आप ही के सांसद सदन के भीतर भी, सदन के बाहर भी लामबंदी करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो।
नहीं तो, तो ऐसे कई और सांसद इंडिविजुअल कैपेसिटी में ऐसे कई नहीं नहीं तो ऐसे कई नहीं देखिए गरिमा जी आज आपकी रिसर्च जो है बड़ी विनम्रता के साथ मुझे कहना पड़ेगा बड़ी विनम्रता के साथ आपको कहना पड़ेगा कि आज आपकी रिसर्च वीक है।
क्या बात कर रहे हैं तुहिन? उत्तराखंड के राज्यसभा के सांसद खड़े होकर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की मांग करते हैं।
कई ऐसे सांसद अपने इंडिविजुअल कैपेसिटी में प्राइवेट मेंबर बिल लाने का अधिकार हर सांसद को है और कई ऐसे पहले बिल्स आए लाए जा चुके हैं। इसमें पार्टी जब प्राइवेट मेंबर बिल की होती है तो उसमें पार्टी का कोई रोल नहीं होता।
हम्म।
क्या हमारे सांसदों को आप पढ़िए प्राइवेट मेंबर बिल लाने का हर व्यक्ति को अधिकार है। इसका मतलब यह नहीं कि वो पार्टी का पार्टी का स्टैंड है।
नहीं, सदन में खड़े होकर इस पर आ जाइए तुहिन, ठीक है।
इससे पहले
सदन में खड़े होकर वो जो सांसद कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करो, संविधान बदलो, लाइन हटाओ, इंडिया हटाओ, वो तो अंबेडकर ने लिखा था।
अब तक कितने अमेंडमेंट्स हो चुके हैं? आप ये बताइए क्या ये पहली बार अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं? अगर किसी व्यक्ति ने कहा है तो वो अपना प्राइवेट मेंबर बिल उसका हो सकता है ये सरकार का स्टैंड कभी नहीं रहा है। क्या कानून मंत्री ने कभी ऐसा कहा है?
सरकार का स्टैंड
क्या किसी भी मंत्री ने ऐसा कहा है?
ठीक है, सरकार का स्टैंड नहीं है। सुनिए।